हलो एवरीवन इस वीडियो में हम बढ़ेंगे ग्लास्टिक्स एंसी आर्टी की पोयम उसका पूरा एक्स्पेनेशन अच्छे से समझेंगे और क्रेशन आंसे देखेंगे तो इसमें बताया गया है beauty अगर आप beauty को describe करने की कोशिश करें बताने की कोशिश करें तो आप किस तरीके से बताएंगे तो यही पोयम में बताया गया तो beauty is seen in the sunlight तो जो beauty है उसको सुन्दर्टा को देखा जा सकता है और धूप में सुरज की रॉशनी में the trees, the birds, corn grouping and people walking or dancing for their harvest तो जो beauty है उसको देखा जा सकता है धूप में, पेडो पर और जो ये चिडियां और ये सब बोलते रहते हैं ना बक्षी इन में और खेतों में देखा जा सकता है जब लोग जो है उन खेतों में काम कर रहे होते हैं महनत कर रहे होते हैं, लोग और, एक तरीके से, देखा चाहे, कह सकते हैं, हम कि डांस कर रहे होते हैं, ये देखकर, कि जो उनकी फसल है, उनकी जो पैदावार है, पकने वाली है, उसको देख कर के, वो खुश हो रहे होते हैं, तो उसमें हम beauty को, सुन्दर्ता को देख सकते हैं तो देखे, कॉन गृपिंग कॉन गृपिंग का जो फसल होती है हमारी कॉन की फसल कॉन भुट्टा भुट्टा कहते है जिससे बनता है वही होता है हमारा कॉन की फसल एक अनाज होता है हार्विस्ट का मतलब होता है जब फस्टल की कटाई होने वाली होती है उसे बोलते हैं तो ये इन सब चीजों में धूक में ट्रीज में चिडियों में लोगों में खेतों में हम ब्यूटी को देख सकते हैं फिर आगे है इसमे, beauty is heard in the night, हम beauty को पले हमने देखा था, sunlight में देख सकते हैं, अब beauty को हम रात में भी सुन सकते हैं, wind sighing, rain falling, wind जो एकदम से बहती है, जो हवा की साइं साइं जो आवाज होती है, उसको सुन करके हम beauty उसमें देख सकते हैं, सुन सकते हैं, rain falling, बारिश की आवाज सुन करके, और a singer chanting, anything in the earnest, और एक जो singer जो गा रहा होता है, या chanting रहा होता है, sincerely, पूरी लगन से, पूरी महनत से, ज को सुन करके भी, हम जो है, नेचर में, नेचर की beauty को देख सकते हैं, ब्यूटी को देख सकते हैं, अब beauty is in yourself, आप beauty को, सुन्दर्ता को खुद में भी देख सकते हैं, कैसे? good deeds, happy thoughts, good deeds का मतलब होता है, अच्छे काम करके, happy thoughts मतलब अच्छे अच्छे विजार सोच के, that repeat themselves in your dreams in your work and even in your rest, और जो beauty है, जो आपके अच्छे काम है, अच्छी thoughts है, वो खुद को repeat करते हैं, दोहराते हैं, कहां, आपके सपनों में भी, आपके work में, आपके काम में भी, और यहां तक की जब आप अराम करते हैं, उसमें भी, देखे, dream का मतलब है, जब बनना चाहते हैं, हर चीज में आपकी जो beauty है, वो आजाती है, तो यह हमारी poem का explanation हो गया, अब हम देखते है question answers, तो यह जो पहला question है, काफी बढ़ा सा है, देखे, इसका sense यह निकलता है, कि आपने beauty के बारे में सुना है, जो sound होती है beauty की, या beauty कैसी होती है, वो melodious होती है, या unheard भी होती है, जो पूरी की पूरी बात author बोलते हैं, इन बातों का क्या मतलब होता है, यह जो है, यह बात हमें बतानी है, तो इसका answer देना है, कि आपको beauty जो है, वो कहां कहां आदेखने के लिए मिल सकती है, तो beauty आपको बहुत सारी जगें मिल सकती है, जैसे कि, we find beauty और melodious tone आवाजे, in the sighing of winds, in the voice of night angle, that are pleasing to our ears, और we find beauty in trees, in rivers, in the sunlight, in the moonlight, इस तरीके से आपता सकते हैं, कि beauty जो है, आपको नेचर में बहुत सारी जगें, देखने के लिए, सुनने के लिए मिल सकती है, फिर next है, read the first and the second stanza's of the poem again, फिर से हमें first second stanza को पढ़ना है, note the following phrases, इस जो phrases है, उनको, कौन, growing, people working and dancing, wind sighing, rain falling, singer chanting, these could be written as, कौन, that is growing, people who are working and dancing, can you rewrite other phrases like this, तो देखे, जैसे कौन, growing, को, कौन, that is growing, करके लिख सकते हैं, people working and dancing, people who are working and dancing, बाकि जो phrases है, उनको कैसे कैसे आप लिख सकते हैं, तो जैसे कि, other phrases, आप example के लिख सकते हैं, इसे stream flowing, या फिर baby crying, या flowers blossoming, और birds singing, rain falling, इस तरीके से, आप जो है, वो लिख सकते हैं, फिर find pictures of beautiful, ये तो इतना कुछ नहीं है, write a paragraph about beauty, तो question answers almost, इसी में complete हो गए है, beauty के, आप इसके, ये poem अच्छे से देख लीजए, क्या-क्या है, इसका नाम, poet का नाम, इस तरीके से, wind blowing, wind sign का मतलब है, सरसल करके चलना, हवा का, और rain का गिरना, singers का गाना गाना, और अच्छी thoughts, अच्छी काम, ये सारी की सारी चीज़े है, इसके answers में आप ऐसे लिख सकते हैं, तो thank you, हो गया, complete.